हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में the banking expert में। तो गाइस, आज की वीडियो मोस्ट प्रॉब्ली हमने अब तक जो भी वीडियोस बनाई है वो S B I corporate banking की बनाई है, बट अब हम पंजाब नेशनल बैंक की भी Corporate Banking की हेल्प कर रहे हैं आप लोगों के। आई I mean mean, हम वीडियोस बनाएंगे प्रॉपर कि कैसे आपको Corporate Banking कैसे अप्लाई करना है, कैसे Admin बनाना है, कैसे यूजर्स बनाने हैं, ओवरऑल जैसे हम एसबीआई को बता रहे हैं। तो आज जो हमारा स्टार्टिंग का है कि हम फॉर्म कैसे भरेंगे, क्योंकि एसबीआई में भी हमारे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी कि हम फॉर्म नहीं भर पा रहे। तो आज हम स्टार्टिंग से लेकर चलेंगे कि हमें फॉर्म कैसे भरना है और कैसे सबमिट करना है। तो अगर आप देख सकते हो तो ये PNB का फॉर्म है, अकाउंट ओपनिंग फॉर्म। बट इससे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है हमारा Documents Required, राइट। सबसे पहला है फॉर्म नीड टू फिल, ये फॉर्म मैं अभी आपको बताऊंगा एक एक करके कैसे। दूसरा annexure two for beneficial owner, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। Annexure one for undertaking credit facilities from the banking system, ये एनेक्सचर है जो आपको फॉर्म के साथ अटैच होना चाहिए, right. And annexure B visit performer for verification of business places, मतलब एक एनेक्सचर बी होगा जिसमें बैंकर्स आएंगे आपके एड्रेस पे वेरिफिकेशन करेंगे, उस फॉर्म को भरेंगे, राइट। एंड लास्ट है board resolution to authorise the signing all the documents and signing authorisation of the cheque and DDs and everything. तो ये टोटल एक दो तीन चार पाँच, ये पांच चीजें ऐसी हैं जो आपको जब भी आप करंट अकाउंट ओपनिंग के फॉर्म फिल करें तो ये सारी चीजें होना चाहिए। एक तो फॉर्म, दूसरा एनेक्सचर टू, ये फॉर्म के अंदर ही होता है। बट अगर आपके पास डायरेक्टर तीन चार हैं, क्योंकि फॉर्म के अंदर सिर्फ एक ही एनेक्सचर टू होगा, अगर आपके पास एक से ज़्यादा डायरेक्टर है, राइट, अगर या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो ऑब्वियसली दो तो होंगे होंगे। तो उस केस में क्या करना है, ये एनेक्सचर टू जो है ना, इसको आपने कॉपी करके एक और सेट लगा देना है, कॉपी करके लगा लो और दूसरे डायरेक्टर्स की डिटेल फिल कर लो, वो आगे मैं अभी डिटेल में बताता हूँ। थर्ड वन है एनेक्सचर वन, ये भी आपका सेपरेट होगा। ये मैं आपको एनेक्सचर वन यहाँ दिखा देता हूँ आपको, ये रहा, ये है annexure one, right, undertaking credit facilities for for the banking system. इसमें ये है, आपने यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ, not availing any credit facilities from the banking system, ये बता रहा है कि आपने कोई क्रेडिट फैसिलिटीज किसी और बैंक से तो नहीं ले रखा, अगर लिया है तो यहाँ पे आपने उसकी डिटेल डालनी है, अमाउंट डालना है, ये सारी चीज़ें डालनी है, राइट। यहाँ डिक्लेरेशन में ये सारी चीज़ें एन ए एन ए हो जाएगी। यहाँ पे तीनों, अगर आपके दो डायरेक्ट, जितने भी डायरेक्टर्स हैं या प्रोप्राइटरशिप है, उन सबके स्टैम्प के साथ साइन होंगे, राइट। सेकेंड पेज पे भी सेम, ये कुछ प्रोसेस है कि ये सारा आप पढ़ सकते हैं कि इस कैरो अकाउंट में कुछ डिपॉजिट होने चाहिए एंड ऑल, ये सारी चीज़ें अगर आप पढ़ोगे तो ध्यान से समझ में आएगा आपको। यहाँ पे मंथली क्लिक कर देना है, ये बैंकर्स का काम है, वो करेंगे। और यहाँ पे फिर से वही कंपनीज की स्टैंप और साइन लगेंगे। तो ये हो गया आपका annexure one. Annexure two bank form में ही है, वो अभी मैं जब फॉर्म दिखाऊंगा आपको जब बता दूंगा। अनेक्सर बी विजिट परफॉर्मर, ये रहा annexure B. Annexure B visit performer for verification of residential, ये भी बैंकर्स ही भरेंगे, बट आपसे क्या करेंगे, यहाँ पे ये साइन करवा लेंगे, राइट। स्टैम्प के साथ जितने भी डायरेक्टर हैं सबके साइन होंगे। तो ये हो गया हमारा अनेक्सर बी। लास्ट आ गया बोर्ड रेजोल्यूशन, तो ये रहा बोर्ड रेजोल्यूशन। ये ओरिजिनल बोर्ड रेजोल्यूशन है जिसे मैंने हाइड कर दिया। प्रॉपर है, सर्टिफाइड करेंगे आप। कंपनी का नेम, कौन सी डेट को हुआ है, कौन से टाइम हुआ है, registered office address, opening for bank account with PNB bank, ये डायरेक्टर्स के नेम है, राइट, और ये कंपनी का नेम है, और ये एड्रेस है किस आ, किस ब्रांच में आप करवा रहे हो, राइट, जहाँ बाकी सेम रहेगा। फिर से आप किसको साइनिंग अथॉरिटी दे रहे हो, देखो so let to issue cheque draft, ये जो चीज़ें हैं ये वाली, ये साइनिंग अथॉरिटीज़ के लिए है, और ये जो चीज़ें हैं ये ओवरऑल बैंक के सारे पेपर्स पे साइन करेंगे वो अकाउंट ओपनिंग के टाइम पे। नीचे आपको सेम वही सर्टिफाइड ड्रू कॉपी, जितने डायरेक्टर उनके साइन लगेंगे और स्टैम्प भी लगाएंगे। तो ये हो गया हमारा बोर्ड रेजोल्यूशन। अब इसके साथ साथ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या सबमिट करने हैं। पहला हमारा पैन कार्ड, ये कंपनी के डॉक्यूमेंट्स है। PAN card duly signed by all directors with stamp, company की स्टैम्प। सिन अगर कंपनी है तो सिन नंबर होगा, सिन सर्टिफिकेट होगा, अदरवाइज एमएसएमई या पार्टनरशिप डीड्स। थर्ड है आपका जीएसटी सर्टिफिकेट, आपका प्रोप्राइटरशिप है तो जीएसटी सर्टिफिकेट और एमएसएमई में चाल, काम चल जाएगा। फोर्थ है एओए, फिफ्थ है एमओए, ये कंपनीज के लिए है और एलएलपीज के लिए है। ये तो हो गया ओवरऑल कंपनीज के डॉक्यूमेंट। इसके अलावा भी कुछ मांग सकते हैं अगर रिक्वायरमेंट होती है तो। नेक्स्ट है आपका डायरेक्टर्स, पार्टनर्स या proprietors, PAN card, Aadhaar card, photo two passport size, right. और जब भी आप फॉर्म फिल कर रहे हो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें हैं वो मैंने आपको यहाँ पे डिटेल्स में बता दिया है, तो एक बार फिर से बता देता हूँ। Every director, partners, director must have PNB saving account to be easy to proceed, fast process for opening current account recommended. अगर आपका जिस PNB बैंक में सेविंग अकाउंट है तो आपका जो करंट अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म हो वो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। बट अगर आपके पास नहीं है तो ऐसा नहीं है कि आपको अकाउंट खुलवाने की ज़रूरत है, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। Still if not having the saving account of director and all, then they can Then they can be open the current account while doing the KYC process. Actually होता क्या है कि जब आपका PNB सेविंग अकाउंट होगा तो PNB को वहाँ उनसे केवाईसी दिख जाएगा, अगर नहीं होगा तो वो केवाईसी करेंगे, बस इतना ही फर्क है, थोड़ा टाइम बढ़ेगा बस। नेक्स्ट है आपका if any loan credit facilities then it must be shown provide in annexure one, जो मैंने आपको बताया था, recommended to easy the process. ये इसलिए है कि अगर आपका कोई भी लोन वगैरह है कंपनी का तो आप उस एनेक्सर वन में ज़रूर दिखाएं, अदरवाइज अगर आप नहीं दिखाओगे तो वो होल्ड हो जाएगा जब लास्ट में प्रोसेस में पहुंचेगा, उस टाइम आपको दिखाना ही पड़ेगा। Last one, if your director partner are not available और living in the another state. सब कभी कभी ऐसा होता है कुछ दो डायरेक्टर होते हैं आपके उसी स्टेट में, कुछ दो डायरेक्टर होते हैं किसी अदर स्टेट में, उस केस में क्या करना है, then their PAN and Aadhaar. कई जगह ऐसा होता है कि बैंकर्स ये बोलते हैं सबको आना है, बट ऐसा कुछ नहीं है, सबको आने की जरूरत नहीं है। अगर उनका सेविंग अकाउंट है PNB में तो वो उसी स्टेट में verifies with original their respective state in the PNB branch and should be sign by the bank manager and also verified on the process of that on the last page of the applications. ये मैं अभी फॉर्म में बताऊंगा कहाँ पे। तो अगर कुछ डायरेक्टर्स ऐसे हैं जो अदर स्टेट में हैं और उनका PNB में सेविंग अकाउंट है, तो उस केस में क्या करना है, वो अपने ओरिजिनल पैन आधार लेकर जाएंगे अपने रिस्पेक्टिव स्टेट के PNB ब्रांच में, और वो एक स्टैंप लगाएंगे जिसमें वेरीफाइड वगैरह सब कुछ दिखेगा, वेरीफाइड विथ ओरिजिनल और मैनेजर के साइन होंगे, और वही एज it is आपको हार्ड कॉपी मंगवानी है, आपने यहाँ पे कुरियर करके मंगवाओ और फिर फॉर्म में लगा दो, देन आपको डायरेक्टर्स की विजिट की ज़रूरत नहीं है। तो ये ओवरऑल हो गया आपको, जब आप अकाउंट ओपन करोगे तो क्या क्या ज़रूरत है, कैसे है। अब हम चलते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करेंगे। ओके, ये रहा हमारा PNB अकाउंट का करंट अकाउंट का फॉर्म है जिसे हम फिल कर हमें फिल करना है, और प्रोसेस वाइज मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे कंपनी की डिटेल जाएगी, कहाँ पे डायरेक्टर्स की डिटेल जाएगी, कहाँ पे अदर डिटेल। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे ऊपर लिखा है page one to fourteen companies detail, तो यहाँ पे वन पे अगर आप ध्यान से देख सकते हो, I we do not have any account with PNB. आपको कंफर्म करना है आपके पास कोई PNB का अकाउंट नहीं है, ऑब्वियसली तभी बना रहे हैं आप, खोल रहे हैं। एंटिटी की डिटेल होगी, name, address, commencement of business, place and place of incorporation, right, Haryana या हमारा हरियाणा है, और यहाँ पे इंडिया। जीएसटी नंबर डालना है, यहाँ पे सिन नंबर डालना है, थोड़ा सा और जूम कर दूँ। यहाँ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन या जो भी है आपके पास वो लगा सकते हैं। यहाँ पे name of related person, number of related person, मतलब जितने लोग साइन कर रहे हैं, बेनिफिशियल ऑनर है, उनके नंबर्स यहाँ पर आएंगे। फोर्थ में proof of address, registered address proof में आप रजिस्टर्ड ऑफिस है यहाँ पे क्लिक करेंगे, एंड then यहाँ पे एड्रेस पूरी, एड्रेस की पूरी डिटेल डालनी है और यहाँ पे लिख देना है सेम एज करंट एड्रेस और इसे एन ए कर देना है। ये हिंदी वाला है। नेक्स्ट पे चलते हैं हम यहाँ पे फोर्थ पेज पे।
Address in the jurisdiction where entity is resident, same as current address जो ऊपर आ रहा है। एड्रेस टाइप बिजनेस है, यहाँ पे एन ए कर देंगे। कॉन्टैक्ट डिटेल में आपने पूरी डिटेल डालनी है, टेलीफोन नंबर डालना है ऑफिस का, मोबाइल नंबर डालना है, वन टू दो डाल सकते हैं, दो ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं। नेचर ऑफ बिजनेस कैसा है आपका, manufacture, trader, retailer, service provider. हम सर्विस प्रोवाइडर, हमने सर्विस प्रोवाइडर पर क्लिक कर लिया। नेक्स्ट एनुअल टर्नओवर कितनी है, पच्चीस लाख से एक करोड़ है। Dealing with PNB since no, क्योंकि हमारा अकाउंट ही नहीं है। Type of account current account. Mode of operation as per board resolution जो मैंने आपको बताया था यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग ऑपरेशन होगा, कौन कौन साइन करेगा, राइट। नेक्स्ट है हमारा सर्विस रिक्वायर्ड, हमें व्यू एंड ट्रांजैक्शन राइट्स चाहिए, चेक बुक चाहिए, ये दो चीज़ें हमने क्लिक करी है। E e statement to be send, यहाँ ईमेल आईडी डालनी है जिसमें ई स्टेटमेंट जाएगी, यहाँ मोबाइल नंबर डालना है एसएमएस अलर्ट के लिए। Next and credit facilities I and not availing any credit facilities, यहाँ पे नो करना है, नॉट पे यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे तीन जित अगर हमारे तीन डायरेक्टर है तो हमने तीनों के साइन और स्टैंप लगेंगे, राइट। ये नेक्स्ट हमारा हिंदी है और हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, अदर एंटिटी डिटेल्स। तो यहाँ पे आपने नॉन फाइनेंशियल एंटिटी करना है, फाइनेंशियल एंटिटी है नहीं, यहाँ पे आपने कुछ नहीं, एन ए कर देना है। यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, गवर्नमेंट एंटिटी नहीं है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, सेंट्रल बैंक नहीं है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन नहीं है, राइट। नेक्स्ट आते हैं, वन टू फोर्टीन है ऑलरेडी कंपनीज डिटेल, यहाँ एन ए एन ए करना है, फॉर्म सिक्सटीन की ज़रूरत, सिक्सटी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पैन कार्ड है ऑलरेडी। नेक्स्ट ये आ गया एप्लीकेंट डिक्लेरेशन। तो अगर मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे हमने एक चीज़ आपको बताई थी, जब भी आपको अगर आपके डायरेक्टर्स बाहर हैं, एक तो उनके पैन कार्ड और आधार कार्ड पे स्टैंप लगाना है, original verified with original verified वाला स्टैंप लगाना है जिस स्टेट में है, और बैंक मैनेजर साइन करेंगे। और इसके साथ साथ इस पेज पे, ये जो ये पेज है ना एप्लीकेंट डिक्लेरेशन, तो इस पे अगर आपके तीन डायरेक्टर हैं तो अगर मान लो ये थर्ड डायरेक्टर या आउटसाइड ऑफ स्टेट है तो इनके पैन कार्ड आधार कार्ड पे भी होगा ओरिजिनल वेरीफाइड स्टैंप लग के, और वो आपको हार्ड कॉपी मंगवानी पड़ेगी। और ये वाला पेज भी वहाँ भेजना पड़ेगा आपको। यहाँ भी वो क्रॉस साइन के साथ साथ ये साइन को मैच करेंगे, चेक करेंगे, और यहाँ भी वो स्टैंप लगाएंगे प्रॉपर यहाँ पे चेक विद ओरिजिनल, और ये वाला पेज भी वापस मंगवाना है, राइट। और बाकी ये दो डायरेक्टर तो आपके यहीं हैं तो वो विजिट कर जाएंगे। अब इसमें मैं आपको बता दूं इसमें क्या करना है, तीनों डायरेक्टर्स की फ़ोटो लगानी है, first second third, cross sign करना है तीनों पे। यहाँ पे तीनों के स्टैम्प विथ साइन होंगे, अलग अलग तीनों के स्टैम्प लगेंगे कंपनी के। यहाँ नेम होगा, डेजिग्नेशन, डेट होगी, राइट।
नेक्स्ट चलते हैं हम फॉर ऑफिस यूज़, तो ये हमें नहीं भरना, ये वही भरेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, ये भी to be filled only in case of financial institution, तो हमारा कुछ नहीं, एन ए कर दिया हमने। तो ये हो गया फोर्टीन, फोर्टीन तक हमारा कंपनी की डिटेल होगी। अब हम आते हैं fifteen, fifteen to twenty annexure two, ये आ गया हमारा annexure two beneficial owner, right, ये रहा। तो अब हम बताते हैं, ये हो गया अनेक्सर टू। इसमें एक ही अनेक्सर टू होता है ऑलरेडी। अगर आपके पास दो तीन डायरेक्टर है तो इनकी फ़ोटोकॉपी कर लो पंद्रह से लेके बीस तक, और वापस एक और डायरेक्टर्स की डिटेल भर लो। ये हिंदी है, इंग्लिश में चलते हैं। यहाँ पे देखो फ़ोटो लगानी है और क्रॉस साइन करने हैं। यहाँ पे अगर सी I F number है आपका, राइट, तो आपने यहाँ डालना है सी I F number. अगर मैं उन डायरेक्टर्स के, जिस डायरेक्टर के लगा रहे हैं यहाँ पे डिटेल, उनका PNB में अकाउंट है तो उनका सी I F number मिला होगा, वो यहाँ डालना है। और टाइप ऑफ लीगल पर्सन क्या है, ओनरशिप है, ठीक है। Related type of person director है, Beneficiary है ये, उनका नेम, उनके नेम की पूरी डिटेल्स डालनी है, आधार कार्ड नंबर डालना है, डिन नंबर डालना है अगर है तो, डेट ऑफ बर्थ डालना है, अगर एलएलपी में डायरेक्टर है तो डिन नंबर डालना ही है। यहाँ पे ये सारी डिटेल्स फिल करनी है, यहाँ पे ये नो करना है, राइट, यहाँ पे भी नो करना है इसे। देन आगे हम प्रोसीड करते हैं। यहाँ पे पैन नंबर डालना है, यहाँ पे प्लेस ऑफ बर्थ डालना है, और यहाँ कुछ नहीं डालना। यहाँ पे अपने परमानेंट एड्रेस डालना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालनी है, और यहाँ एन ए करना है। ओके, फॉर्म सिक्सटी की ज़रूरत नहीं है, पैन कार्ड है ऑलरेडी। यहाँ पे एन ए कर देंगे। यहाँ स्टैम्प, साइन विद स्टैम्प, ये वाले पेज पे, ट्वेंटी वाले पेज पे साइन विद स्टैम्प, उन डायरेक्टर के साइन होंगे और स्टैम्प होंगे। यहाँ भी सेम साइन विद स्टैम्प, यहाँ पे डेट उसी डायरेक्टर के जिसका हम अनेक्सर टू में डिटेल डाल रहे हैं। अब ऐसे ही तीन अनेक्सर टू फिल होंगे अगर आपके तीन डायरेक्टर हैं, तीनों के सेम प्रोसेस में होंगे, राइट। तो अब हम चलते हैं, बीस हो गया, इक्कीस पे हम, बाईस है for company share holding pattern detail, बाईस, इक्कीस हिंदी में है और वही इंग्लिश में है। अनेक्सर थ्री, अनेक्सर थ्री, ये अनेक्सर थ्री है। इसमें क्या आएगा, अगर आपका पेज नंबर बाईस नहीं है तो आप ये भी ध्यान रखें कि अनेक्सर थ्री में हमें क्या फिल करना है, इसलिए मैंने ये भी लिख दिया है।
अब हम नीचे आते हैं यहाँ पे डिक्लेरेशन ऑफ बेनिफिशियल ऑनर, यहाँ पे कंपनी का नेम आएगा, रजिस्टर्ड नंबर है, जो भी सिन नंबर डाल सकते हैं, यहाँ पे एड्रेस आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जितने भी डायरेक्टर्स हैं ना उन सब की पूरी डिटेल आएगी, name, date of birth, nationality, address, KYC में आधार केवाईसी और शेयर होल्डिंग उनकी कितनी कितनी है, ठीक है। और यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ ऑथराइज पर्सन, जो ऑथराइज पर्सन है उसके सिग्नेचर होंगे। वैसे आपने यहाँ पे तीनों लोगों के सिग्नेचर करवा देने हैं विद स्टैम्प, और यहाँ पे किसी भी एक ऑथराइज पर्सन का नेम लिख देना, डेजिग्नेशन लिख देने, डेट एंड प्लेस लिख देना। तो ये हो गया आपका ओवरऑल फॉर्म फिल हो गया, राइट। अब फॉर्म फिल होने के बाद अब आपने विजिट करना है बैंक में। बैंक में विजिट कर करके आपने ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं। उसके बाद आपको थोड़ा टाइम लगेगा, फिर आपको अकाउंट नंबर मिलेगा और वो अकाउंट फ्रीज रहेगा स्टार्टिंग में। तो जो भी डिटेल्स है वो उनके जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट होंगे तो वो उसे अनफ्रीज करेंगे। बहुत सारे डिटेल्स चेक करने होते हैं, देन उसे वो अनफ्रीज करते हैं। जब आपका फॉर्म बैंक अकाउंट अनफ्रीज हो जाएगा देन आपको ये फॉर्म सबमिट करना है Corporate Net Banking लेने के लिए। ये आप देख सकते हैं application for registration as corporate net banking. तब तक के लिए आपने क्या करना है, क्योंकि टाइम लगता है बैंक को अनफ्रीज करने में, अकाउंट को अनफ्रीज करने में, तब तब तक के लिए आपने ये फॉर्म फिल करके साइन करवा लेने हैं, राइट। क्योंकि अगर आपके डायरेक्टर बाहर हैं तो आपको फॉर्म फिल करने की ज़रूरत है और वो फॉर्म वापस मंगवा लेना क्योंकि वो ओरिजिनल सबमिट होगा। इसमें कुछ नहीं है, सारी डिटेल्स है। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी डाले यहाँ पे, कस्ट आईडी ऑलरेडी जनरेट होगी होगी आपको मिल गई होगी, वो डालना है, अकाउंट नंबर डालना है, अकाउंट नेम डालना है, address, city, state, pin code, daily over limit कितनी होनी चाहिए वहाँ पे टिक करें। इसमें ज़्यादा डालते हो तो आपको एडिशनल रिक्वायरमेंट होती है, बट स्टार्टिंग में आप 20 लाख, 25 लाख, 30 लाख तक ही डालें, ओके, क्योंकि अगर आप ज़्यादा डालोगे तो एडिशनल रिक्वायरमेंट हो जाएगी। नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिन में जिसको आप देना चाहते हैं एडमिन की आईडी, उसका name, mobile number, email ID और सिग्नेचर विद स्टैम्प। यहाँ पे तीनों डायरेक्टर्स के स्टैम्प होंगे, अगर आपके जितने भी डायरेक्टर हैं, स्टैम्प विद साइन। लास्ट में आपके फिर से वही तीनों डायरेक्टर्स के नेम होंगे और इन लेफ्ट साइड में उनके साइन होंगे। और ये फॉर्म आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप फॉर्म को सबमिट करोगे तब आपको कुछ यूज़र आईडी और कुछ डिटेल्स मिलेंगी जो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हमारा Corporate Net Banking स्टार्ट होता है और हम कैसे एडमिन में फर्स्ट टाइम लॉगिन कैसे करेंगे और हमें क्या-क्या डिटेल्स बैंकर से मिलेंगी। तो आई मीन नेक्स्ट वीडियोस को देखने के लिए आप बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको वीडियोस जब नेक्स्ट आएगी कि Corporate Net Banking कैसे हम एक्टिव करेंगे तो वो आपको पता चले। Okay, thank you.